दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक और न्यू वीडियो में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं new upcoming bike Bajaj Triumph Scram 250 के बारे में। यह बाइक ट्रायम्फ कंपनी की सबसे ज़्यादा अफोर्डेबल बाइक होने वाली है, क्योंकि ट्रायम्फ की ज़्यादातर बाइकें प्रीमियम क्वालिटी में आती हैं, इसलिए उनकी प्राइस ज़्यादा हाई रहती है। इसलिए कंपनी ने बजाज कंपनी के साथ में कोलैब किया है ताकि इस बाइक को एक अफोर्डेबल प्राइस में लॉन्च किया जा सके। सबसे पहले आप लोग बाइक का लुक देखिए। बाइक का लुक एक स्क्रैम्बलर और रोडस्टर के जैसा दिया गया है, जिसमें कि सिंगल सीट दी गई है। बाइक के हेडलाइट की बात करें तो आपको राउंड शेप में फुली एलईडी हेडलाइट का सेटअप मिलेगा। और सस्पेंशन की बात करें तो आप फ्रंट में देख सकते हैं यूएसडी फोक सस्पेंशन दिया गया है और रियर में मोनोशॉक सस्पेंशन है। टायर की बात करें तो आपको ट्यूबलेस मिलने वाले हैं। फ्रंट में 110 बाई 80 का ट्यूबलेस टायर मिलने वाला है और रियर में super wide tubeless radial tyre रहने वाला है, जिसकी साइज 140 बाई 70 का रहने वाला है। बाइक के इंजन की बात करें तो आपको इस बाइक में 250 सीसी का लिक्विड कूल इंजन मिलेगा, जो कि बजाज डोमिनार 250 में मिलता है। सेम वही इंजन इस बाइक में भी मिलने वाला है, जो लगभग 27 बीएचपी की पावर और 24 न्यूटन मीटर का टॉर्क प्रोड्यूस करता है। और इस बाइक में 6 गियर मिलने वाले हैं। बाइक के टॉप स्पीड की बात करें तो आपको इसमें 150 की टॉप स्पीड मिल जाएगी। बाइक के फ्यूल टैंक की बात करें तो आपको इसमें 14 लीटर का फ्यूल टैंक मिलने वाला है और इसकी माइलेज आपको 30 से लेकर 35 के आसपास मिलने वाली है। बाइक में रेट्रो लुक के साथ में सेमी डिजिटल मीटर कंसोल मिलने वाला है, जिसमें कि ब्लूटूथ कनेक्टिविटी का भी फीचर रहेगा और टर्न बाय टर्न नेविगेशन का भी ऑप्शन मिल सकता है। इसके लॉन्चिंग की बात करें तो यह बाइक इंडिया में सितंबर या अक्टूबर महीने में लॉन्च हो सकती है और इस बाइक का प्राइस जो है एक्सपेक्टेड है दो लाख चालीस हजार रुपए एक्स शोरूम। आप लोग comment करके बताओ इसका प्राइस कितना होना चाहिए। और वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक कर दीजिए। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.